हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं राहुल आप सभी का स्वागत करता हूं IC MANTRA क्लासेस पर। तो आज की जो हमारी क्लासेस होगी बेटा वो होगी PERCENTAGE के उन सभी क्वेश्चंस पर जो कि HSSC ने 2016 से लेकर 2020 तक पूछे हैं। ठीक है, तो PERCENTAGE के प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे और ये इस CLASS का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट मैं कल तुम्हें करवा चुका हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए बेटा, तो फर्स्ट क्वेश्चन किसमें आया हुआ है? डिप्टी रेंज HSSC के अंदर नून एग्जाम में। तो पूछ क्या रहा है, चावल का जो प्राइस है, ठीक है, जो चावल का मूल्य था वो दस रुपये से बढ़कर कितना हो गया, साढ़े बारह रुपये हो गया। क्लियर है बेटा? तो प्रति किलोग्राम का मूल्य जो है वो कितने परसेंट की इंक्रीमेंट हुई है, हमसे ये पूछा गया है। क्लियर है बेटा? तो देखो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछा गया था। आ, पहले जो चावल था वो दस रुपये प्रति केजी था, अब जो चावल हो गया वो साढ़े बारह रुपये प्रति केजी हो गया। क्लियर है बेटा? तो पहले दस का मिलता था और अब कितने का मिलने लगा, साढ़े बारह का मिलने लगा। तो बेटा दस पर कितना इंक्रीज हो गया, two point five rupees पर केजी। क्लियर है ना बेटा? दस रुपए की चीज साढ़े बारह रुपए में अगर अब मिलने लगेगी तो हम बोलेंगे कि ढाई रुपए प्रति केजी उसका रेट बढ़ गया। तो हमसे पूछा गया है PERCENTAGE में, तो हम बोलेंगे बेटा दस, दस रुपए पर कितना बढ़ा है, ढाई रुपए। और PERCENTAGE लाने के लिए मल्टीप्लाई बाय कितना करेंगे बेटा, हंड्रेड, जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा। तो 2.5 को जब हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट हट जाएगा, कितना आएगा, 25 PERCENTAGE उसका जो प्राइस है वो क्या होगा बेटा, इंक्रीज हो जाएगा। क्लियर है? तो बड़ा ही आसान सा ही क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या बोला गया है, एक बार फटाफट रीड करते हैं हम लोग। बोला गया एक परीक्षा में पास होने के लिए 40% अंक चाहिए। क्लियर है? एक परीक्षा है जिसमें पास होने के लिए 40% अंकों की जरूरत होती है। तो एक विद्यार्थी 256 अंक पाता है और 55 अंकों से क्या होता है, फेल हो जाता है। क्लियर है? 40% चाहिए, 256 अंक वो पाता है पर फिर भी फेल हो जाता है। कितने अंकों से बेटा, 55 अंकों से वो फेल हो जाता है।
तो उस परीक्षा में विद्यार्थी को पास होने के लिए कितने नंबर, तो उस परीक्षा में विद्यार्थी को अधिकतम अधिकतम अंक हमसे पूछे गए हैं कि अधिकतम अंक कितने होंगे। क्लियर है बेटा? हम अधिकतम और पासिंग अंक दोनों निकाल लेंगे। पासिंग अंक तो बहुत आसान है, इसमें कुछ पूछना पूछना ही नहीं है पासिंग अंक तो। तो इसमें हमें अधिकतम अंक बताने हैं कि कितने होंगे। तो बेटा एक बात समझिए, पासिंग PERCENTAGE, पासिंग PERCENTAGE हमारी है फोर्टी परसेंट। क्लियर है? तो अगर मैं पासिंग मार्क्स की बात करूं तो पासिंग मार्क्स हमारे कितने होंगे बेटा? देखिए 265 नंबर उसने लिए, बट 55 नंबर से वो फेल हो गया, मतलब 55 नंबर वो और ले लेता तो वो पास हो जाता। तो ये हमारा क्या होगा, पासिंग मार्क्स हो जाएंगे। क्लियर है बेटा? तो हम ये बोल सकते हैं कि 40% हमारा बराबर कितने के हो जाएगा बेटा, 320 के बराबर। क्लियर है बेटा? तो पासिंग PERCENTAGE बराबर हमने कर दिया पासिंग मार्क्स की। तो जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा और चार से ये कितनी बार चला गया, आठ। तो एक परसेंट हमारा बेटा कितने के बराबर हो जाएगा, आठ के बराबर। हमसे पूछ रहा है अधिकतम, अधिकतम हमारा कितना होता है बेटा, हंड्रेड परसेंट। तो हंड्रेड परसेंट हमारा कितने के बराबर होगा, आठ गुना में कितना होगा, सौ। तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा बेटा, आठ सौ। क्लियर है बेटा? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन दिए हैं HSSC ने, जो कि PERCENTAGE से पूछे हैं। बोल रहा है एक CLASS है जिसमें इस 80% विद्यार्थी 50 से अधिक अंक क्या करते हैं बेटा, प्राप्त करते हैं। क्लियर है बेटा? और बोल रहा है यदि 50 से अधिक अंक प्राप्त करने वाले जो विद्यार्थी हैं उनकी जो संख्या दे रखी है वो हमें कितनी दे रखी है, 20। तो CLASS में कुल कितने विद्यार्थी होंगे? क्लियर है? तो देखिए इसका आंसर किस तरह से होगा। अब 80% विद्यार्थी ऐसे हैं जो कि 50 से अधिक अंक प्राप्त करते हैं। क्लियर है? ये हमें डाटा दे रखा है क्वेश्चन में कि 50 से अधिक जो अंक प्राप्त कर रहे हैं वो कितने विद्यार्थी हैं बेटा, 80% है। और आगे हमें बोल रखा है कि 50 से अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या कितनी है बेटा, 20। तो क्लियर कट बात है कि 80% बेटा कितने के बराबर हो जाएगा, 20 के बराबर। ठीक है, तो अगर मैं एक परसेंट निकालूंगा तो एक परसेंट मेरा कितना हो जाएगा बेटा, 20 अपॉन में कितना हो जाएगा, 80, मतलब कि कितना होगा, वन अपॉन फोर के बराबर। अब हमें पूछना है कुल विद्यार्थी जो कि कितने होते हैं बेटा, 100%। तो 100% हमारा कितने के बराबर होगा, एक बटा चार गुना में कितना कर देंगे बेटा हम, 100, कैंसिल आउट होगा तो हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा, 25। क्लियर है बेटा? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
बोल रहा है संतरे के दामों में 25% की क्या होती है बेटा कमी होने के कारण एक ग्राहक 16 रुपए में 4 संतरे अधिक खरीद पाता है। तो संतरों की बेटा हमें मूल कीमत बतानी है कि संतरों की मूल कीमत क्या होगी। क्लियर है बेटा? तो देखिए पहले इस क्वेश्चन को बाय शॉर्टकट मैं आप तुम्हें बता रहा हूं, उसके बाद हम इस क्वेश्चन को डिटेल में करेंगे बिकॉज ये इंपॉर्टेंट टाइप है और इस टाइप से बेटा क्वेश्चन जरूर आता है। क्लियर है? और देखिए ये HSSC क्लर्क में हमसे क्वेश्चन पूछा गया था 2016 के अंदर। तो पहले इसका हम शॉर्टकट समझ लेते हैं बेटा। अगर हमें मूल कीमत निकालनी है तो इसका फॉर्मूला होता है बेटा PERCENTAGE इंक्रीज या फिर डिक्रीज, कि PERCENTAGE इंक्रीज हो रही है या फिर डिक्रीज हो रही है। ठीक है, जैसे कि यहां पर जो हमारी PERCENTAGE है बेटा वो 25% की क्या हो रही है, कमी। क्लियर है? आगे देखिए, फिर लिखेंगे हम 100 प्लस माइनस PERCENTAGE इंक्रीज या फिर क्या होगी डिक्रीज, इनटू में क्या करेंगे बेटा रुपीज, रुपए बटे में क्या लिखेंगे मात्रा। क्लियर है? अब देखिए 25% जो कीमत थी वो हमारी क्या हो रही है बेटा डिक्रीज, तो यहां हम करेंगे बेटा 25% लिखेंगे और 100। अब मैंने देखिए यहाँ पे प्लस और माइनस दोनों लिख रखा है। अगर इंक्रीज होगा तो प्लस का यूज करेंगे हम और डिक्रीज होगा तो माइनस का यूज करेंगे, बहुत कॉमन सेंस की बात है। तो माइनस कितना आ जाएगा बेटा 25 इंटू में रुपये कितने थे बेटा 16 रुपये, तो यहां हम लिखेंगे बेटा 16 और मात्रा कितनी थी 4, तो यहां कितना लिखेंगे बेटा हम 4। क्लियर है बेटा? तो ये हमारा कितना हो जाएगा 25 बटे में कितना होगा 75 गुना में 16 बटे में कितना आएगा 4। तो बेटा 25 से ये हमारा कितनी बार चला जाएगा, 25 से ये हमारा चला जाएगा 3 बार, और 4 से 16 कितनी बार चला जाएगा बेटा 4 बार, तो ये कितना आ जाएगा 4 बटा 3। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये अप्रॉक्स आ जाएगा 1.33 रुपीस। तो बेटा हमारा आंसर क्या होगा बी। ठीक है, तो ये फॉर्मूला बेटा इस टाइप के लिए तुम्हें याद रखना है इस फॉर्मूले को। क्लियर है बेटा? बट देखो इंपॉर्टेंट टाइप है ये, तो इसमें से कई सारे क्वेश्चंस पूछता है, तो मैं आपको एक तरीका और बता रहा हूँ इसको करने का, क्योंकि इस क्वेश्चन में से कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्लियर है बेटा? चलिए एक बार वो और, और समझते हैं कि इसको दूसरे मेथड से और किस तरह से किया जा सकता है।
देखिए बेटा यहाँ हम लिख रहे हैं ओल्ड और यहाँ हम लिखेंगे बेटा न्यू। क्लियर है? तो 25% का प्राइस में क्या हो रहा है बेटा, डिक्रीजमेंट हो रहा है, कम, कम क्या हो रही है, कमी आ रही है। तो हम मान लेते हैं कि पहले प्राइस कितना था हमारा 100, और अब 100 में से 25% की कमी हो गई तो अभी कितना हो जाएगा हमारा 75। क्लियर है बेटा? अब देखिए इतना बात आप समझ लीजिए कि जब हमारा खर्च, जो हमारा एक्सपेंडिचर है, अगर बेटा वो हमारा क्या होता है सेम, अगर वो हमारा सेम होता है तो प्राइस में और क्वांटिटी में, मात्रा में कैसा रिलेशन होगा बेटा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशन होता है। क्लियर है? मतलब कि ये एक दूसरे के क्या होते हैं बेटा, उल्टे होते हैं। क्लियर है? तो देखिए प्राइस का अगर मैं रेशियो निकालता हूं तो 25 से ही कितनी बार गया, 4 बार, और 25 से ही कितनी बार गया बेटा, 3 बार। तो अगर अभी हम क्वांटिटी का अगर रेशियो निकालते हैं तो प्राइस और क्वांटिटी में कैसा रिलेशन होता है बेटा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशन होगा। कब? जब हमारा एक्सपेंडिचर क्या होता है, सेम होता है। तो यहाँ पर हमारा एक्सपेंडिचर सेम है, वो पहले भी 16 रुपये खर्च करता था और आज भी कितने रुपए खर्च करता है बेटा, 16 रुपये ही खर्च करता है। तो इनके बीच में इन जब हम क्या निकालेंगे बेटा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशन निकालेंगे, तो यहाँ क्वांटिटी कितनी हो जाएगी 3 और यहाँ क्वांटिटी कितनी हो जाएगी 4। मतलब पहले जब प्राइस ज़्यादा था तब कितने संतरे खरीदे जाते थे, 3, और अब जब प्राइस ज़्यादा हो गया तो अब कितने संतरे खरीदे जा रहे हैं बेटा, 4। तो कितने संतरों की मात्रा बढ़ गई, 1। बट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितने बढ़े हैं बेटा, 4, राइट। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितने बढ़ रहे हैं, 4। तो एक हमारा कितने के बराबर हो जाएगा बेटा, 4 के बराबर। क्लियर है बेटा? एक रेशियो हो गया 4 के बराबर, तो 3 रेशियो हमारा कितने के बराबर, गुना में कितना करेंगे, 4। तो बेटा ये हमारे पास आ गई वास्तविक मात्रा कि पहले वो कितने संतरे खरीदता था। क्लियर है? तो पहले वो व्यक्ति 12 संतरे खरीदता था और अब वो कितने संतरे खरीदने लगा, अगर हम इसको 4 से गुना करेंगे तो अब ये हमारा आएगा बेटा 16। क्लियर है? बट हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है बेटा प्राइस। प्राइस क्या होता है बेटा, खर्च बटे में क्या होती है, मात्रा। क्लियर है? खर्च बटे में क्या होती है बेटा, मात्रा, मतलब क्वांटिटी। तो देखो खर्च कितना होता था, 16 रुपए। तो 16 रुपए पहले खर्च करता था, पहले की क्वांटिटी कितनी थी बेटा, 12। तो 4 से कितनी बार गया, 4 बार, और 4 से कितनी बार गया, 3 बार। तो आंसर कितना आएगा, 3.33। अब मान लो कि ये तो हमने इसका ओल्ड प्राइस निकाला, मान के चलो कि हमसे अगर पूछ लेता न्यू प्राइस कि न्यू प्राइस क्या होगा। क्लियर है बेटा? तो खर्चा तो सेम था, पहले भी 16 रुपये हुआ करता था और अब भी कितना होता है बेटा, 16 रुपये का ही खर्चा होता है। तो खर्चा हो जाएगा 16, बट क्वांटिटी अब कितने होने लगी, सोलह की। पहले कितने संतरे लेता था? बारह संतरे। अब कितने संतरे ले रहा है बेटा? सोलह संतरे। तो सोलह बटे में कितना करेंगे हम? सोलह। तब जो आंसर होगा हमारा वो कितना आएगा? एक रुपए का एक संतरा होगा। क्लियर है? I think इतना आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो बेटा मैंने इसका शॉर्टकट भी तुम्हें बता दिया है और इसका डिटेल मेथड भी बता दिया है कि इस क्वेश्चन को हम डिटेल में किस तरह से करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो बेटा इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है? केले की कीमत में 40 परसेंट की क्या आती है बेटा? कमी। ठीक है, केले की कीमत में कितने की कमी आ रही है? 40 परसेंट की कमी आ रही है। तो एक व्यक्ति 40 रुपए में, तो एक व्यक्ति 40 रुपए में चौसठ अधिक केले प्राप्त कर सकता है। क्लियर है बेटा? तो वो चौसठ केले अधिक खरीद पाता है। बोल रहा है प्रति दर्जन, ये बात ध्यान रखना, दर्जन, दर्जन के अंदर कितने केले आते हैं? बारह। ठीक है, तो हमें बताना है प्रति दर्जन का घटा हुआ मूल्य कितना होगा, घटा हुआ मूल्य कितना होगा। तो अभी हमें जो प्राइस बताना है बेटा वो एक केले का नहीं बताना, हमें जो प्राइस बताना है वो दर्जन का बताना है। और एक दर्जन में कितने केले होते हैं हमारे? बारह केले होते हैं। क्लियर है बेटा? तो देखिए अब इससे पहले वाला जो क्वेश्चन था और इस वाले क्वेश्चन में डिफरेंस क्या है, पहले तो ये समझ लीजिए। इससे पहले वाले क्वेश्चन में पूछा गया था मूल, मूल जो प्राइस पूछा गया था, मूल प्राइस का मतलब वास्तविक मूल्य पूछा गया था, ओरिजिनल इसका प्राइस पूछा गया था। बट इसमें हमसे क्या पूछा गया है बेटा? घटा हुआ मूल्य। ठीक है, न्यू प्राइस पूछा गया है कि जो प्राइस घट के आया है वो बताइए कि वो क्या होगा। तो देखिए फॉर्मूले में थोड़ा सा चेंज होगा इसमें और उसमें, तो ध्यान रखना। अगर मूल प्राइस पूछता है, वास्तविक प्राइस पूछता है तो वही फॉर्मूला लगाना है, और अगर तुमसे नया प्राइस पूछेगा तो तुम्हें फॉर्मूला क्या लगाना है ध्यान से एक बार समझने की कोशिश करना। उसके बाद मैं डिटेल में तो तुम्हें इस क्वेश्चन को करवाऊंगा ही। तो देखो बेटा वही चीज PERCENTAGE में कितना इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, ये चीज तो उसमें भी थी। और अपॉन में कितना आ जाएगा? हंड्रेड। इससे पहले वाले फॉर्मूले में प्लस माइनस PERCENTAGE इंक्रीज और प्लस थी, बट यहां पर अपॉन में केवल और केवल कितना आएगा? हंड्रेड। इंटू में क्या करेंगे बेटा? रुपीज, और बटे में क्या लिखेंगे? मात्रा। क्लियर है बेटा? तो कितने परसेंट की कमी हो रही है? चालीस परसेंट की कमी हो रही है, तो हम यहां लिखेंगे चालीस बटे में कितना आ जाएगा बेटा? सौ, और रुपीज हमारे पास कितने हैं बेटा? चालीस, और बटे में मात्रा कितनी थी? चौसठ। क्लियर है बेटा? तो जीरो से जीरो गया और यहाँ जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा। तो चार और चार कितना होगा? सोलह। सोलह को अगर हम चौसठ से काटेंगे तो कितना आ जाएगा? एक बटा चार। बट ध्यान रखना बेटा, जो एक बटा चार जो ये वैल्यू आई है ना, ये एक बटा चार वैल्यू आई है एक केले की। क्लियर है बेटा? तो एक केले का जो प्राइस होगा वो पच्चीस पैसे होगा। बट हमसे पूछा गया प्रति दर्जन, प्रति दर्जन बताना है कि प्रति दर्जन का प्राइस कितना होता है। तो बेटा एक दर्जन में कितने केले होंगे? बारह। तो इसी वजह से हम इसको कितने से मल्टीप्लाई कर देंगे? बारह से मल्टीप्लाई करेंगे। और बारह से मल्टीप्लाई करते हमारा जो आंसर आएगा बेटा वो कितना होगा? तीन रुपये में बारह केले। तो आंसर कितना हो जाएगा बेटा हमारा? तीन रुपये। क्लियर है? चलिए मैं इसको तुम्हें दूसरे मेथड से भी समझाता हूँ बाय डिटेल मेथड की ये क्वेश्चन डिटेल मेथड भी कैसे तरह से हम कर सकते हैं। तो देखिए प्राइस में फोर्टी परसेंट की क्या हो रही है बेटा? कमी हो रही है। तो यहाँ हम लिखेंगे ओल्ड और यहाँ हम लिखेंगे बेटा न्यू। तो यहाँ लिखा हमने प्राइस, मान लो पहले प्राइस हमारा कितना था बेटा सौ, तो अब चालीस परसेंट की कमी हो जाएगी तो अब हमारा प्राइस कितना हो जाएगा साठ। तो जीरो से जीरो कैंसिल आउट हुआ, दो से कितनी बार गया पांच बार, और दो से कितनी बार गया तीन बार। तो प्राइस का रेशियो हमारा कितना आ जाएगा बेटा पांच अनुपात कितना आएगा तीन। तो हमें पता है कि क्वांटिटी और प्राइस के बीच में कैसा रिलेशन होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशन होता है। तो यहाँ क्वांटिटी पहले कितनी आ जाएगी तीन, मतलब पहले कितने केले लेता था तीन, और अब प्राइस घटने के बाद कितने केले लेने लगेगा बेटा पाँच। तो कितने केले की वृद्धि हो गई दो की, बट क्वेश्चन में कितना बोला गया चौसठ, तो दो हमारा कितने के बराबर हो जाएगा बेटा, दो रेशियो हमारा हो जाएगा बेटा चौसठ के बराबर। कैंसिल आउट करा तो एक रेशियो हमारा कितने के बराबर हो गया, एक रेशियो हो जाएगा बेटा हमारा बत्तीस के बराबर। क्लियर है बेटा? तो इसी तरह से पांच रेशियो कितने के बराबर होगा, गुना में कितना करेंगे बत्तीस, कितना आ जाएगा बेटा एक सौ साठ के बराबर। क्लियर है? तो अब कितने केले खरीदने लगा, अब केले खरीदने लगा बेटा वो एक सौ साठ, बट हमें बताना है रेट प्रति दर्जन। तो बेटा इसको दर्जन में निकालने के लिए कितने से डिवाइड कर देंगे हम, बारह से डिवाइड कर देंगे। क्लियर है? इसको दर्जन में फाइंड आउट करने के लिए कितने से डिवाइड करेंगे, बारह से। तो जिस तरह से हमें पता है कि प्राइस, प्राइस हम किस तरह से निकालते हैं बेटा, एक्सपेंडिचर खर्च बटे में क्या निकालते थे बेटा मात्रा। तो एक्सपेंडिचर कितना कर रहा है वो चालीस रुपए का, और मात्रा कितनी ले रहा है एक सौ साठ बटे में बारह, क्योंकि इसको हमें किस में कन्वर्ट करना है दर्जन में। तो ये कितना आएगा बेटा एक सौ साठ, और ऊपर कितना चला जाएगा बारह। तो ये कैंसिल आउट हुआ इससे चार बार, और चार से कितनी बार गया तीन बार, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा तीन रुपये प्रति दर्जन। क्लियर है बेटा? तो ये दोनों क्वेश्चंस मैंने तुम्हें बाय फॉर्मूला और बाय डिटेल दोनों तरीके से करवा दिए हैं। ठीक है बेटा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है।
तो भाई क्वेश्चन बोल रहा है एक विद्यालय में 1800 लड़के और 1200 लड़कियां हैं और एक परीक्षा में केवल 32% लड़के और 50% लड़कियां क्या होती हैं बेटा, पास होती हैं। तो उस परीक्षा में पास होने वाले कुल विद्यार्थियों की हमें संख्या बतानी है। HSSC एग्रीकल्चर इंस्पेक्टर, बताओ एग्रीकल्चर इंस्पेक्टर में इतना आसान सा क्वेश्चन आया हुआ था ये। तो देखिए बहुत इजी क्वेश्चन है ये, बहुत ही इजी क्वेश्चन। बॉयज की कुल संख्या में कितनी दे रखी है बेटा, 1800, और गर्ल्स की हमें कुल संख्या कितनी दे रखी है बेटा, 1200। अब बोल रहा है 50% तो लड़कियां पास होती हैं, तो 50% का मतलब क्या हो गया बेटा, आधा हो गया, 1200 का आधा है ना, तो 1200 का आधा कितना हो गया बेटा, 600। और उसके बाद बोल रहा है कि 32% लड़के पास होते हैं, तो 32% हम निकाल सकते हैं बेटा 1800 को, 1800 का अगर हम 32% निकालेंगे तो 32 और बटे में कितना आ जाएगा बेटा 100, तो 0 से 0 कैंसिल आउट हुआ, 18 गुना 32 जब तुम करोगे तो ये कितना आएगा 576। तो इतने तो बॉयज पास हो रहे हैं और इतनी क्या हो रही है बेटा, गर्ल्स पास हो रही है। तो जब हमने इनको ऐड किया तो ये कितना आया, 6 7 और 11। तो ये टोटल स्टूडेंट है जो कि पास होते हैं। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा हमारा बी। ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन था, इसमें कुछ बताने की जरूरत ही नहीं थी, केवल हमें PERCENTAGE निकालना है और उसके बाद हमें उसे ऐड करना था। तो बेटा ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है, वर्ष 2009 में एक स्कूल में 1500 छात्र थे, 2010 में वहां छात्र में छात्र के प्रवेश में 12% वृद्धि हुई और 2011 में 5% की अतिरिक्त वृद्धि होने की आशा करते हैं। इन आंकड़ों के आधार पर वह स्कूल 2011 में कितने छात्र होने की आशा कर सकते हैं। क्लियर है बेटा? तो देखिए ये क्वेश्चन आया था हमारा computer operate computer operator health department में। अब देखिए इस क्वेश्चन को करने का बेटा बहुत तरीका है, मैं सबसे इजी तरीका तुम्हें बता रहा हूं, ठीक है। और अगर तुम्हारे बेसिक बेटा क्लियर नहीं है तो PERCENTAGE का हम चैप्टर करवाएंगे नेक्स्ट, उसको अच्छे से देख लेना, ठीक है। अब ये एक, एक तरह से प्रैक्टिस सेट है, एक तरह से प्रैक्टिस है, तो इसमें सारा कुछ डिटेल में मैं नहीं बता सकता अभी। क्लियर है बेटा? तो देखिए समझिए, पहले बोल रहा है बारह परसेंट की वृद्धि होती है, क्लियर है। तो देखिए बारह परसेंट, को हम कैसे लिख सकते हैं, बारह बटे में कितना लिख सकते हैं बेटा, सौ। चार से बेटा ये कितनी बार गया, तीन बार, और चार से कितनी बार गया, पच्चीस बार। तो बारह परसेंट को हम लिख सकते हैं तीन बटा पच्चीस। तो इसका मतलब है कि पहले छात्र थे पच्चीस, अब पच्चीस पर कितना इंक्रीज हो रहे हैं बेटा, तीन। तो हम इसको लिख देंगे अट्ठाईस बटे में कितना लिख देंगे, पच्चीस। क्लियर है। उसके बाद दो हज़ार ग्यारह में कितने इंक्रीज हो रहे हैं बेटा, पांच परसेंट। तो पांच परसेंट का मतलब कितना हो गया बेटा, पांच बटे में कितना हो गया, सौ। तो ये हो गया बेटा एक बटा बीस, मतलब बीस पर कितना इंक्रीज हो रहा है, एक। ठीक है, बीस पर एक इंक्रीज हो रहा है, तो इसको, इसको हम इसको हम लिख सकते हैं इक्कीस बटा बीस। क्लियर है बेटा। तो देखिए पहले साल वैल्यू पच्चीस से कितनी हुई, अट्ठाईस, और फिर दूसरे साल बीस से कितनी होगी बेटा, ये इक्कीस। क्लियर है बेटा। तो देखिए चलिए करते हैं। तो अभी स्टार्टिंग में प्रेजेंटली हमारे पास कितने स्टूडेंट है, पंद्रह सौ। एक साल बाद कितने इंक्रीज हो गए, अट्ठाईस बटे में कितना हो गया, पच्चीस, और दूसरे साल कितने इंक्रीज हो गए बेटा, इक्कीस बटे में कितना हो गया, बीस। तो यहां वैल्यू जो आएगी बेटा वो हमारी दो साल बाद वैल्यू आएगी कि दो साल बाद स्टूडेंट कितने होंगे। तो देखिए बेटा जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, और ये कितना हुआ पंद्रह, पच्चीस और दो पचास, तो पचास से ये हमारा कितनी बार चला जाएगा, तीन बार। तो ये हो गया बेटा हमारा अट्ठाईस, और तीन को मल्टीप्लाई करेंगे हम इक्कीस से, तो ये कितना हो जाएगा तीन, और कितना होगा छह। क्लियर है बेटा। तो देखिए एक बात समझिए, तीन को जब मैं आठ से मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आएगा चौबीस, तो यूनिट प्लेस नंबर मेरा कितना आ रहा है चार। तो देखिए यहां पर भी यूनिट प्लेस नंबर चार नहीं, यहां पर भी नहीं है और यहां पर भी नहीं है, तो मेरा आंसर क्या होगा बेटा डी। ठीक है, पूरी कैलकुलेशन करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है ना। मुझे पता चला कि मैंने जब तीन को आठ से मल्टीप्लाई करा तो मेरा यूनिट प्लेस नंबर जो आ रहा है बेटा वो चार आ रहा है, और चार केवल सिर्फ डी ही ऑप्शन में है, तो मेरा आंसर कितना होगा वन सेवन सिक्स फोर। क्लियर है बेटा। चलिए तो बेटा ये चीजें छोटी छोटी चीजें हैं जो कि तुम्हें सीखनी है, और ये सब चीजें आएंगी बाय प्रैक्टिस। ठीक है। तो बेटा ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, सैम अपनी वेतन का बीस परसेंट मकान के किराए पर खर्च कर देता है। क्लियर है। और अपनी वेतन का चालीस परसेंट क्या करता है बेटा, सेविंग करता है, बचत कर लेता है। यदि वह बाकी पैसे को, जो कि कितने हैं आठ हजार रुपये, मनोरंजन पर खर्च कर देता है, तो उसकी हमें क्या बतानी है बेटा, वेतन बतानी है। ठीक है, तो चलिए जरा देखो, किसी की भी इनकम आय जो होती है वो हमारी कितनी होती है बेटा, सौ परसेंट होती है। क्लियर है? तो किसी की भी इनकम हम मानते हैं सौ परसेंट। अब इस सौ परसेंट में से बीस परसेंट तो उसने रेंट दे दिया और फोर्टी परसेंट जो था वो उसने क्या करा बेटा, सेविंग, वो उसने सेविंग में रख लिए। तो टोटल उसकी इनकम है हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट में से ट्वेंटी परसेंट अगर उसने क्या दे दिया, रेंट, और फोर्टी परसेंट उसने क्या कर लिया बेटा, सेविंग। तो जो एक्स्ट्रा इनकम जो उसकी बची वो कितनी बच गई, फोर्टी परसेंट। क्लियर है ना बेटा? तो ये फोर्टी परसेंट सेविंग हो गई, ट्वेंटी परसेंट क्या हो गया उसका रेंट हो गया। तो बोल रहा है कि जो बची हुई उसकी इनकम थी जो कि कितनी थी, आठ हजार रुपये थी, वो किस चीज पे खर्च करता है बेटा, वो मनोरंजन पे खर्च करता है। तो ये एक्स्ट्रा इनकम कितने के बराबर होगा बेटा, चालीस परसेंट के बराबर ही तो होगा। क्लियर है? तो ये चालीस परसेंट कितने के बराबर हो जाएगा, आठ हजार के बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो जीरो से बेटा जीरो कैंसिल आउट हुआ, तो एक परसेंट हमारा कितने के बराबर हुआ, एक परसेंट हमारा हो जाएगा दो सौ के बराबर। तो इनकम होती है हमारी हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट हमारा कितने के बराबर होगा, दो सौ गुना में कितना आ जाएगा, सौ, कितना आ जाएगा, बीस हजार के बराबर। ठीक है जी, चलो दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, तो बेटा इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, एक शहर में पुरुष की जो आबादी है उसका चालीस परसेंट और महिलाओं की आबादी का पैंतालीस परसेंट विवाहित है। ठीक है, शहर में पुरुष और महिलाओं की आबादी का हमें अनुपात बताना है यदि हम यह मान के चलें कि एक पुरुष एक महिला से ही क्या करती है, शादी करती है। तो बेटा इतनी बात हमें समझ में आ रही है कि अगर मान लो कि अगर एक मेल एक ही वुमेन से शादी कर रहा है, ठीक है, फीमेल से शादी कर रहा है, तो मेल की और जो फीमेल की जो क्वांटिटी होगी बेटा वो क्या होगी, हमारी बराबर होगी। जैसे कि अगर मान के चलो कि गांव के अंदर या शहर के अंदर सौ जो पुरुष हैं वो अगर मैरिड हैं तो सौ ही क्या होंगी बेटा, फीमेल जो होंगी, जो औरतें होंगी वो भी क्या होंगी, मैरिड होंगी। तो इस चीज से हमें ये पता चलता है कि मेल का जो चालीस परसेंट भाग है वो बराबर होगा फीमेल के 45% भाग के। क्लियर है बेटा? तो देखिए देखो PERCENTAGE से PERCENTAGE कैंसिल आउट हो जाएगा, तो मेल अपॉन में फीमेल बराबर कितना हो जाएगा बेटा, 45 बटे में कितना हो जाएगा, 40। तो 5 से ये कितनी बार गया, 9 बार, और 5 से ये कितनी बार गया, 8 बार। तो ये हमारा कितना हो जाएगा, 9 बटे 8। और इसी को हम क्या बोल सकते हैं बेटा, रेशियो में लिख सकते हैं। तो अगर मेरे को लिखना है मेल और फीमेल का हमें क्या बताना है बेटा, अनुपात बताना है। ध्यान से देखिए, मेल और फीमेल है ना, पुरुष का स्त्रियों के साथ क्या बताना है हमें, अनुपात। तो ये हमारा कितना आएगा, 9 अनुपात 8। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी। ठीक है, बहुत ही इजी क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस देखते हैं अपने, वह किस तरह के हैं। चलिए ये क्वेश्चन रीड करते हैं, क्या बोल रहा है। कह रहा है कि एक मशीन की जो कीमत है वो प्रति वर्ष 10% की दर से क्या होती है बेटा, कम होती है, डाउन हो जाती है। यदि 3 वर्ष पहले इसका क्रय था, ठीक है, बोल रहा है यदि इसका क्रय 3 वर्ष पूर्व किया गया, इसका मतलब है कि ये मशीन 3 वर्ष पहले खरीदी गई थी। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो ये मशीन है ये 3 वर्ष पहले खरीदी गई थी और इसका वर्तमान मूल्य जो हमें दे रखा है बेटा वो हमें दे रखा है 8748। तो हमसे बोल रहा है कि जब ये खरीदी गई तो इसकी कीमत क्या थी। तो देखिए एक बार समझने की कोशिश कीजिए कि जो मशीन है उसकी जो प्राइस है, उसकी जो कीमत है वो हर साल 10% क्या होती है बेटा, डाउन होती है, गिर जाती है। तो 10% का मतलब कितना हो गया, 1/10। तो अगर उसकी कीमत मान लो पहले साल कितनी थी 10, तो हर साल कितनी गिर गई बेटा, 10 पर कितनी गिर रही है, 1। तो 10 पर 1 अगर डाउन हो रही है तो उसको हम कितना लिख सकते हैं, 9/10 लिख सकते हैं। क्लियर है? तो क्वेश्चन कितने कितने साल का है बेटा, 3 साल का है। तो इसकी हम जो प्राइस निकालेंगे वो किस तरह से निकालेंगे, प्राइस इंटू में कितना करेंगे नाइन अपॉन टेन, इंटू में कितना करेंगे नाइन अपॉन टेन, इंटू में कितना करेंगे नाइन अपॉन टेन। ठीक है, क्योंकि 3 साल का क्वेश्चन है तो इसको हम कितनी बार मल्टीप्लाई करेंगे, 3 बार। ठीक है, और इक्वल टू इसका प्राइस हमें कितना दे रखा है, 8748। क्लियर है? तो 9 मल्टीप्लाई 9 मल्टीप्लाई 9 कितना हो जाएगा हमारा, 729 अपॉन में कितना आ जाएगा, 1000 बराबर 8748। क्लियर है? तो जब इसको इससे काटोगे बेटा तो ये जाएगा हमारा 12 बार, तो जो हमारा प्राइस होगा वो हो जाएगा 12 गुना में हजार, कितना होगा बेटा, 12,000 के बराबर। तो आंसर जो होगा हमारा वो होगा 12,000।
चलिए तो इस वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि इस वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। उसके बाद तुम्हारे PERCENTAGE के जितने भी क्वेश्चन HSSC ने पूछे हैं बेटा, वो सारे कवर हो चुके हैं हमारे, ठीक है। तो इस वीडियो को बार बार देखिए आप, जिससे कि आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कम से कम कवर तो हो। क्लियर है बेटा? चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और चलते हैं हम लोग। चलिए ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, राम अपनी वेतन का तीस परसेंट घर के किराए में और शेष का, देखिए ये जो वर्ड है ना शेष, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इनकम के जो इनकम वाले क्वेश्चन होते हैं, इसमें दो तरह के क्वेश्चन हमारे आते हैं, ठीक है। एक में तो सिंपल होता है, एक टाइप सिंपल होती है और एक टाइप होती है जिसमें रिमेनिंग वर्ड लिखा आता है, शेष लिखा आता है। तो दोनों को करने का तरीका अलग होता है बेटा, ठीक है। अब ये सब चीजें हम सीखेंगे जब हम PERCENTAGE पढ़ाएंगे आपको, उसमें डिटेल में समझेंगे कि इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है। अभी तो बस इसका सॉल्यूशन देख लीजिए कि किस तरह से होगा। आगे क्या बोल रहा है बेटा, शेष का तीस परसेंट बच्चों की शिक्षा पर तथा शेष वेतन का चौबीस परसेंट कपड़ों पर खर्च कर देता है। और इस सब के बाद उसकी जो सेविंग होती है, जो बचत होती है, वो हमारे पास कितनी होती है बेटा, पच्चीस सौ रुपये होती है। तो हमें राम, इस क्वेश्चन में हमें राम की क्या बतानी है, आय बतानी है। क्लियर है? तो देखिए समझिए एक बार कि तीस परसेंट, तीस परसेंट खर्च कर रहा है तो तीस परसेंट कितने के बराबर होगा, तीन बटा दस। दस उसकी अगर हम वेतन मानते हैं तो दस में से उसने तीन का क्या कर दिया बेटा, खर्चा कर दिया, तो ये कितने के बराबर हो जाएगा, सात बटे दस के बराबर। तो पहले भी तीस परसेंट खर्च कर रहा था और उसके बाद भी कितना कर रहा है, तीस परसेंट, तो ये भी तीस परसेंट हमारा कितने के बराबर हो जाएगा, सात बटे दस के बराबर। उसके बाद हमें क्या बोल रहा है, चौबीस परसेंट अपना क्या करता है, कपड़ों पे खर्च कर देता है। तो चौबीस PERCENTAGE बराबर में कितना होगा बेटा, चौबीस बटे में सौ। तो इसको मैं लिख सकता हूं <clears throat> minus होने के बाद सौ में से चौबीस गया तो सेवेंटी सिक्स अपॉन में कितना, हंड्रेड। तो चलिए देखो ये क्वेश्चन किस तरह से होगा। उसकी इनकम जो भी थी उस इनकम का पहले जो बचता है, टोटल इसकी इनकम थी बेटा दस, दस में से तीन अगर उसने खर्च कर दिया तो कितना बच गया, सात। फिर दोबारा से कितना जाएगा, सात बटा दस, और फिर कितना होगा सेवेंटी सिक्स अपॉन में कितना होगा, हंड्रेड। और इतना कुछ खर्च करने के बाद उसके पास कितने रुपए बचते हैं बेटा, पच्चीस सौ। अब देखिए, देखो सात से पच्चीस कैंसिल आउट नहीं होता ना सेवेंटी सिक्स से कैंसिल आउट होता है। तो बेटा ये बात तो श्योर है कि जो मेरा आंसर होगा वो पॉइंट में होगा। तो मेरे पास केवल और केवल एक यही ऑप्शन है जो कि पॉइंट में है, और सारे मेरे क्या बेटा इंटीजर्स नंबर है, पूर्णांक संख्या है, केवल यही एक संख्या है जो कि डेसिमल नंबर है, तो मेरा आंसर क्या होगा, सी। ठीक है, तो देखिए ये चीज़ तुम्हें समझनी पड़ेगी, ये चीज़ें हमारा बहुत ज़्यादा टाइम बचाती हैं इन एग्जाम। तो समझिए इसको एक बार सॉल्व कर लीजिए आप। इनकम इक्वल टू कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय कितना होगा यहाँ पर, five zero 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 zero. Clear है बेटा? और अपॉन में हमारा कितना आ जाएगा, अपॉन में आ जाएगा हमारा seven into seven into seventy six, और जब इसको तुम सॉल्व करोगे तो ये आएगा six seven one three point two. ठीक है, तो मैं अगर तुम्हारी जगह होता तो मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व भी नहीं करता, मैं सीधा ये देखता कि भाई यहाँ पर डेसिमल है और डेसिमल का केवल और केवल एक ही ऑप्शन है, तो आंसर क्या होगा, सी। चलिए बेटा, तो इस वीडियो के अंदर आज इतना ही। PERCENTAGE के हमने सारे के सारे क्वेश्चन तुम्हें करवा दिए जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में हमारे अभी तक आए हुए हैं। नेक्स्ट CHAPTER जो जो हम लेंगे वो लेंगे टाइम एंड वर्क। तो टाइम एंड वर्क के हम सारे के सारे प्रीवियस ईयर के QESTIONS करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक आप अपना अपना ख्याल रखिए, ठीक है, घर पर रहिए, पढ़ाई करवाने का हम तुम्हारा काम पूरा प्रॉपरली कर रहे हैं, ठीक है। तो बेटा take care, best of luck, good bye and good night.